तो जैसे ही मार्केट इसके हाई के आसपास आएगा ना, यहाँ पर आप देख सकते हो इसके हाई के आसपास आएगा ना, तो यहाँ पर मैं एक पुट साइड का ट्रेड लूँगा, क्योंकि ट्रेड लेने का सिंपल सा रीज़न है कि मार्केट का ट्रेड यहाँ पर डाउन चल रहा है, तो यहाँ पर एक पुल बैक करने के लिए मार्केट ऊपर आ रहा है। तो जैसे ही इस लाइन के आसपास आएगा ना, ये अपनी एक रजिस्टेंस की लाइन बन रही है, तो जैसे ही इस लाइन को टच करेगा तो यहाँ पर मैं फटाक से एक पुट ऑप्शन खरीद लूँगा और यहाँ पर रीज़न बताऊँगा किस तरह से यहाँ पर आपको खरीदना होता है। तो सिंपल से आप यहाँ पर मार्केट देख सकते हो हाई के आसपास आ चुका है, तो यहाँ पर मैं पुट साइड पर क्लिक कर देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर मैं कंफर्म कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा ट्रेड यहाँ पर एक लग चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने दो सौ रुपये का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है, तो यहाँ पर मुझे 77% का रिटर्न मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो 77% का, यानी कि 170 160 के आसपास मुझे प्रॉफिट हो सकता है। लेकिन कब प्रॉफिट होगा? जब मार्केट इसके नीचे रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी एंट्री यहाँ पर हुई है और हमने यहाँ पर एक मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ किया है, यानी कि एक मिनट के अंदर में मार्केट इसके नीचे रहना चाहिए। अगर मार्केट एक मिनट का टाइम, ये देखो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर मार्केट आ रहा है तो इसके बीच में मार्केट यहाँ से नीचे अगर रह गया तो मुझे यहाँ पर 170 160 के आसपास मुझे प्रॉफिट हो जाएगा। इसका सिंपल सा अर्थ होता है, ये एप्लीकेशन इसी तरह से बनाया गया है कि आप चाहे तो एक मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ करो, दो मिनट, तो उसके अंडर में मार्केट या अगर आपने पुट ऑप्शन लिया है तो मार्केट इसके नीचे रहना चाहिए तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा। और अगर आपने कॉल ऑप्शन लिया है तो इसके ऊपर मार्केट रहना चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो अभी हमें यहाँ पर प्रॉफिट हो जाएगा, तो सिंपल यहाँ पर आप देख सकते हो। ओके, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर हमने दो सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट किया था और एक सौ चौपन का मुझे प्रॉफिट हो चुका है, यानी कि मुझे सतहत्तर परसेंट का रिटर्न मिला है एक ट्रेड में सिर्फ एक मिनट के अंदर। काफ़ी ज़्यादा आपको क्विकली यहाँ पर प्रॉफिट होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो 77% का मुझे रिटर्न मिला, यानी कि आप देख सकते हो 100% का भी रिटर्न मिलता है यहाँ पर, लेकिन 77% 80% के आसपास भी अगर आपको रिटर्न मिल रहा है तो अच्छा रिटर्न होता है आपके कैपिटल पे। यहाँ पर कैपिटल देख सकते हो दो सौ रुपये। इसी तरह से अगर मैंने यहाँ पर तीन हज़ार का कैपिटल यूज किया होता तो मुझे यहाँ पर कम से कम पच्चीस सौ छब्बीस सौ तक का मुझे प्रॉफिट यहाँ पर हो जाता। तो काफ़ी ज़्यादा क्विकली होना पड़ता है यहाँ पर, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा रिस्की होता है। यहाँ पर वन मिनट के अंदर आपको यहाँ पर प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है, लेकिन अगर आप रिस्क फ्री ट्रेडिंग करोगे तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमने जो भी यहाँ पर ट्रेड लिया है सारे ट्रेड यहाँ पर हमें प्रॉफिट में दिखाई दे रही है। यहाँ पर आप देख सकते हो 200 का ट्रेड लिया, एक सौ चौपन का प्रॉफिट, यहाँ पर 500 का लिया था तीन सौ पचासी का प्रॉफिट, यहाँ पर 1500 का लिया था और 1200 का प्रॉफिट, यहाँ पर भी 1200 का प्रॉफिट, यानी कि जो भी मैं ट्रेड ले रहा हूँ उसमें हर ट्रेड में मुझे प्रॉफिट हो रहा है। तो इसके पीछे का सिंपल सा रीज़न है, यहाँ पर मैं एक स्ट्रैटेजी को यूज़ करता हूँ जिसके वजह से यहाँ पर मुझे हर ट्रेड में प्रॉफिट हो रहा है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इस ट्रेड को लेने का सिंपल सा रीज़न था, यहाँ पर देख सकते हो पाँच मिनट का टाइम फ्रेम है, तो यहाँ पर मैं एक स्ट्रैटेजी बताता हूँ। तो सिंपल पाँच मिनट का टाइम फ्रेम पे मैंने यहाँ पर क्लिक किया, वन ओवर वन आवर्स के टाइम फ्रेम पे यहाँ पर मैंने इसे कर लिया है। यानी कि ये जो चार्ट है हमारा वन आवर्स के टाइम फ्रेम पे लग जाएगा। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो वन आवर्स के टाइम फ्रेम पे आपको इस तरह से चार्ट दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर मार्केट यहाँ से ऊपर जा रहा था वन आवर्स के टाइम फ्रेम पे, और यहाँ पर एक जस्ट पुल बैक आया था, ठीक है। जस्ट पुल बैक आने के बाद यहाँ पर मैंने इसे सेल किया था। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ से मैंने सेल किया था। यहाँ पर जो हाई बनाया था, हाई के पास आकर मार्केट काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हैं। मार्केट अगर कोई भी हाई बनाया तो उसके पास आकर मार्केट यहाँ से गिर सकता है, इसलिए यहाँ पर मैंने पुट ऑप्शन को सेल किया था। सिंपल से यहाँ पर पुट ऑप्शन पर क्लिक करके मैंने दो सौ रुपये यहाँ पर इन्वेस्ट किए थे। आप मिनिमम दो सौ रुपये से भी शुरुआत कर सकते हो, बीस रुपये से शुरुआत कर सकते हो, पचास रुपये से, जो भी आप कैपिटल यूज़ करना चाहते हो आप यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। तो आपको स्ट्रेटजी किस तरह से यूज़ करनी है कि मार्केट जहाँ भी सपोर्ट के पास आ रहा है या फिर रेजिस्टेंस के पास आ रहा है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो ऊपर की तरफ अपने पास एक रजिस्टेंस आ रहा है, नीचे की तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको एक सपोर्ट दिखाई दे रहा होगा। जैसे मार्केट इसके आसपास आएगा ना तो यहाँ पर मैं कॉल ऑप्शन खरीदूंगा, और जैसे इस रेजिस्टेंस के पास आएगा तो यहाँ पर मैं पुट ऑप्शन खरीदूंगा। समझ में आ रही बात? इस लाइन के आसपास जैसे ही मार्केट आएगा ना तो यहाँ पर मैं कॉल ऑप्शन खरीदूंगा, और इस लाइन के आसपास आएगा तो यहाँ पर मैं एक पुट ऑप्शन खरीदूंगा। यानी कि मार्केट इसके आसपास आएगा तो यहाँ से ऊपर जाएगा और यहाँ पर आएगा तो इसके नीचे आएगा। इसलिए यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरह से इस स्ट्रैटेजी का यूज़ करना है। हमेशा आपको यहाँ पर वन आवर्स का टाइम फ्रेम सेलेक्ट कर लेना है और देखना है कि मार्केट कौन से रेंज में चल रहा है। ओके, अप ट्रेंड में अगर आप चल रहा है तो मार्केट को नीचे आने देना सपोर्ट के आसपास, उसके बाद आप यहाँ पर कॉल साइड का ट्रेड ले सकते हो। और डाउन ट्रेंड में चल रहा है तो आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ एक रेजिस्टेंस के आसपास आने देना और यहाँ पर आप पुट साइड का ट्रेड ले सकते हो। इस तरह से आप ट्रेड लेकर अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा संभाल के खेलना होता है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रिस्क होता है। एक मिनट के अंदर आपको प्रॉफिट होता है तो एक मिनट के अंदर आपको लॉस भी होता है। तो अपनी कैपिटल अपने हिसाब से मैनेज करना, ज़्यादा कैपिटल से आप यहाँ पर ट्रेड मत करना क्योंकि ज़्यादा कैपिटल अगर आप लगाओगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा लॉस हो सकता है। छोटे छोटे अमाउंट से यहाँ पर ट्रेड करना, जब आप अच्छे से सीख जाओ तब आप बड़े अमाउंट से भी ट्रेड कर सकते हो क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्विकली यहाँ पर प्रॉफिट होता है, ठीक है। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।